So hey guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे हैं, खैरियत से हैं। आज मैं आई हूँ आपके साथ ब्रेकफास्ट की बहुत आसान सी रेसिपी लेकर के, जो आप बहुत ईज़िली और क्विकली बना सकते हैं। इस रेसिपी का नाम है Afghani Omelette, जो हम लोग egg with potatoes and tomatoes के साथ बनाने वाले हैं। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे पैन और पैन में हम तेल डाल के अच्छे से तेल को गर्म होने देंगे और जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम उसमें आलू डालेंगे। ये हमारा कच्चा आलू है जिसको हम लोगों ने सिर्फ बारीक कट करके डाला है। तो यहाँ पे हम लोग दो मिनट तक आलू जो है अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि हमारा आलू जो है वो सॉफ्ट भी हो जाए और फ्राई भी हो जाए अच्छे से। दो मिनट तक हम इसको पका लेंगे। तो गाइज़ हमने दो मिनट तक इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैं उसमें डाल रही हूँ प्याज। प्याज को हम लोगों ने बारीक चॉप कर लिया है। उसके बाद हम इसको भी दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे अच्छे से। तो गाइज़ दो मिनट तक हमने प्याज को फ्राई कर लिया है। उसके बाद हम उसमें ऐड करेंगे टमाटर। हम लोगों ने यहाँ पे दो से तीन टमाटर लिया और उसको बारीक चॉप कर लिया। तो आप लोग चाहे तो टमाटर ज़्यादा भी डाल सकते हैं और तीन भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने टमाटर डाल दिया है। उसके ऊपर से हम डाल रहे हैं नमक। आप चाहें तो अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम डाल रहे हैं काली मिर्च पाउडर। यहाँ पे हम और मसाला नहीं ऐड कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं Afghani Omelette, तो यहाँ पे ज़्यादा मसाला ऐड नहीं होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने सिर्फ काली मिर्च और नमक ही ऐड किया। आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, वरना ये सही है। तो इसको भी हम अच्छे से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे हम लोगों ने ऐड किया थोड़ा सा शिमला मिर्च। शिमला मिर्च क्या है ना, वो थोड़ा सा टेस्ट जो है वो थोड़ा चेंज कर देता है, तो बड़ा मज़ा सा आता है शिमला मिर्च में। तो यहाँ पे हम लोगों ने थोड़ा सा शिमला मिर्च ऐड किया है। उसके बाद हम इसको ढक करके छोड़ देंगे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। गाइस हमारा टमाटर जो है वो अच्छे से गल चुका है, आप देख सकते हैं। उसके ऊपर से हम डालेंगे एग। यहाँ पे हम लोग पाँच एग ऐड कर रहे हैं। अगर आप लोग चाहें तो उससे ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, जितनी आपको ज़रूरत है आप उतना ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ पाँच एग ऐड कर रहे हैं। उसके बाद हम डालेंगे काली मिर्च और नमक, ताकि एग जो है वो थोड़ा फीका फीका सा ना लगे, इसलिए हम लोग इसके ऊपर से डाल रहे हैं नमक और काली मिर्च।
डालने के बाद हम इसको मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। गाइस आप लोग चाहें तो गैस के नीचे जाली भी लगा सकते हैं या कुछ रख सकते हैं ताकि हमारा एग जो है, अफ़गानी एग, वो जले ना और उसका टेस्ट जो वो अच्छे से आ सके। तो थोड़ा सा आप लोग जाली यूज़ कर लेना। यहाँ पे हम लोगों ने तवा यूज़ किया था तो आप लोग जो चाहे वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम उसके ऊपर से हरी मिर्च डाल रहे हैं। यहाँ पे हम लोगों ने हरी मिर्च को कट नहीं किया है, बस ऐसे ही डाल दिया है तो आप लोग चाहें तो कट करके डाल सकते हैं। उसके बाद हम उसके ऊपर से डाल रहे हैं धनिया पत्ती। यहाँ पे हम लोगों ने ज़्यादा धनिया पत्ती नहीं ऐड किया, थोड़ा ही सा डाला है, ताकि उसका थोड़ा स्मेल आ सके और टेस्ट बढ़ सके। उसके बाद हम इसको लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे सात से आठ मिनट तक। तो गाइज़ आप देख सकते हैं हमारा एग जो है वो अच्छे से पक चुका है। आप लोग कहेंगे कि ये तो कच्चा है तो ये कच्चा नहीं है। अफ़गानी एग जो है वो इसी तरीके से बनता है। गाइज़ बहुत टेस्टी बना था। आप लोग अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में।